WHO की 2019 में रिलीज हुआ Mental Health Awareness पर एक document ये clarify करता है कि burnout एक occupational phenomenon है ना कि एक medical condition. बर्नाउट की बात करते समय, लोग अकसर इसके impact Mental Health तक ही limited रखते हैं, पर देखा जाए तो burnout या Mental Health struggles सिर्फ इस बारे में नहीं है कि कोई कैसा महसूस कर रहा है, बलकि ये भी कि किसी का दिमाग कैसे काम कर रहा है और इसके chronic और long term stress के कारण उनकी body पर कैसा असर हो सकता है। Majority workplaces पर employees की mental wellness को ensure करने का promise बस यही है, एक promise, HR या अपने boss के साथ Mental Health issues के बारे में बात करना overwhelming हो सकता है, पर इसे करने का सही तरीका क्या है, जानने के लिए सुनते रहिए।